free tablet पाने वाले लाभार्थी ध्यान दें, अगर आपने फॉर्म भरते वक्त करी होगी ये बड़ी गलती तो आपको नहीं मिलेगा स्मार्टफोन और टैबलेट। दोस्तों, यह वीडियो बेहद खास होने वाला है, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों तक ये सूचना पहुंच सके। राज्य सरकार ने प्रदेश के विद्यार्थियों को टैबलेट मुहैया कराने के उद्देश्य से योजना का शुभारंभ किया था। रज्जू भैया यूनिवर्सिटी के सोलह हजार एक सौ इकतालीस विद्यार्थियों ने योजना के तहत आवेदन किया था, जिसमें पचहत्तर सौ छियानवे विद्यार्थियों को टैबलेट की राशि जारी कर दी गई है। उत्तर प्रदेश सरकार उच्च शिक्षा हासिल करने वाले बच्चों को टैबलेट दे रही है। इसके लिए छात्रों के खाते में रकम भेजी जा रही है। हालांकि free tablet yojana के तहत कई विद्यार्थियों के फॉर्म में गलत सूचना के चलते धनराशि जारी करने में दिक्कत आ रही है। ऐसे में यदि फॉर्म सही नहीं भरा गया होगा तो योजना के तहत जारी पैसा वापस भी हो सकता है। राज्य सरकार ने प्रदेश के विद्यार्थियों को टैबलेट मुहैया कराने के उद्देश्य से योजना का शुभारंभ किया था। टैबलेट वितरण के नोडल प्रभारी पीएनजी महाविद्यालय रामनगर के प्राचार्य डॉक्टर एमपी पांडे के अनुसार कुमाऊं विश्वविद्यालय के सोलह हजार एक सौ इकतालीस विद्यार्थियों ने योजना के तहत आवेदन किया है, जिनमें पचहत्तर सौ छप्पन विद्यार्थियों को टैबलेट की राशि जारी कर दी गई है, जबकि कई छात्रों के फॉर्म में सूचना सही नहीं मिल रही है, जिस वजह से डीबीटी के माध्यम से धनराशि हस्तांतरित नहीं हो पा रही। विद्यार्थियों के लिए आवश्यक है कि आवेदन करते समय अपने बैंक खाते का सही नंबर दें। आईएफएससी कोड भरते समय जीरो और ओ में अंतर का ध्यान रखें। एक सप्ताह के भीतर टैबलेट क्रय की रसीद महाविद्यालय में जमा करें। नोडल अधिकारियों के अनुसार छात्र एवं छात्रा शासक के मानक के अनुसार ही टैबलेट खरीदें, जिसमें एल टी वॉइस कॉलिंग सुविधा भी अनिवार्य रूप से हो। उन्होंने कहा कि टैबलेट की रसीद में आईएमआई नंबर भी आवश्यक अंकित होना चाहिए।